Hello guys, welcome to my channel Mysterious Tech GNT। और गाइस अभी अभी मेरे पास डिलीवर हो चुका है Redmi के earbuds S। और यार आज की वीडियो मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूं। साथ में गाइस इसका अनबायस्ड मैं आपको ओपिनियन बताऊंगा, क्या इसके आपको फीचर्स मिलते हैं, क्या इसकी आपको ड्यूरेबिलिटी मिलती है और क्या इसका जो डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी है वो अच्छा देखने में मिलता है या फिर नहीं। क्योंकि यार एक रिटेल यूनिट है तो मैं इसके बारे में कुछ भी बोल सकता हूँ जो कि यार जैसा कि मुझे लगेगा, ना कि इसके बारे में मैं सिर्फ अच्छा अच्छा बोलूँगा। जो बुराइयाँ होंगी वो भी मैं आपको बताऊँगा इस वीडियो में। तो वीडियो पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। तो चलिए गाइस बिना किसी देरी के इस अनबॉक्सिंग को शुरू करते हैं। और उससे पहले यार हमारे चैनल पर ट्वेल्व के सब्सक्राइबर्स बहुत जल्द होने वाले हैं, तो अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और ट्वेल्व के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करवा दो। तो यार अनबॉक्सिंग मैं जल्दी से कर लेता हूँ। मैंने इसकी यार थोड़ी बहुत सील ब्रेक कर रखी थी पर अंदर से नहीं खोला था। तो अनबॉक्स जैसे आप करोगे तो आपको मिलेगा आगे एक Redmi का ईयरबड्स। तो जैसे कि आप देख सकते हो इसे हम खोलते हैं तो यार ये नीचे गिरा दिया हमने, देख सकते हो Redmi का ईयरबड्स। उसके अंदर आपको कुछ भी यहाँ पे तो नहीं मिलता और पीछे की साइड यार इसमें आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। आपको मिलेगा कि यूज़र मैनुअल, साथ में यार एयर टिप्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यार वो कुछ ज़्यादा खास है नहीं, तो इसे रखता हूँ मैं साइड में। मेन आते हैं हम Redmi के एयर डॉट्स की तरफ। तो इस Redmi के एयर डॉट्स कुछ ऐसे हैं। सबसे पहले ऊपर आपको सील मिल जाती है, उसे हम हटा देते हैं। उसके बाद गाइस आप इसका लुक देख सकते हो। तो गाइस फर्स्ट में तो यार काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में, जैसा कि यार आप देख सकते हो। और इसका जो साइज़ बताऊँ मैं आपको, साइज़ देख सकते हो मेरी उंगली से भी इसका छोटा है, तो काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ है। आपको वीडियो में बड़ा दिख रहा होगा पर गाइस ये काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट साइज़ है। और इसे हम करते हैं ओपन। तो जैसे आप इसे ओपन करोगे आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको लुक देखने में मिल जाता है। साथ में यहाँ पे यार इसमें सील लगी हुई है, तो इन दोनों को हम हटाते हैं। तो यहाँ से मैंने इसे हटा दिया और यहाँ से इसे हटा दिया। तो बस आराम से आप इसे हटाना क्योंकि आपके साथ ये गिर भी सकते हैं। तो देख सकते हो इसकी क्वालिटी कैसी देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको मिलते हैं दो डॉट्स, जैसे आप चार्जिंग के लिए यूज़ कर सकते हो, और ये थोड़े बहुत मैग्नेटिक भी है। और इसमें यार और ज़्यादा कुछ नहीं है। और पीछे देखोगे तो यहाँ पे यार देखने को मिल जाता है आपको माइक्रो यूएसबी पोर्ट। अगर टाइप सी दे तो यार वो भी अच्छा रहता। और यहाँ पे इसके और भी कुछ आपको स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाते हैं। फाइव वोल्ट हंड्रेड मिली एम्पियर की इसमें चार्जिंग सपोर्टेड है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो इसे भी हम रखते हैं यार थोड़ा साइड में और आपको दिखाऊं यार ये एयर डॉट्स तो ये कैसे आप देख सकते हो। तो एयर डॉट्स काफ़ी ज़्यादा छोटे हैं और इसकी हम हटाते हैं स्टिकर यहाँ से, तो यार देख सकते हो काफ़ी अच्छा है। और साथ में यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे है इसका रेड कलर का स्ट्रिप जिसने यार चार्जिंग को रोक रखी है, तो इसे भी हम हटा देते हैं। तो यार सब कुछ हटाता हूँ फिर मैं वापस आता हूँ। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो हमने इस एयरबड्स की सारी प्रोटेक्शन को रिमूव कर दिया है। और गाइस जो आपको बॉक्स में मिलता है वो है कुछ एयर टिप्स जो कि यार स्मॉल और लार्ज साइज की है, साथ में यूजर मैनुअल है जिसे कोई पढ़ता नहीं है। तो गाइस अब हम इसे इसके केस में रखते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ। जब आप इसे फर्स्ट टाइम इसकी प्रोटेक्शन हटा के इसको इसके केस में जब आप रखोगे तो इसमें यार रेड कलर की लाइट ब्लिंक होने लगेगी, जैसा कि आप देख सकते हो। और गाइस रेड कलर की लाइट ब्लिंक होने का मतलब ये है कि यार ये चार्ज होने लगा है। और साथ में जैसे ये फुल चार्ज हो जाएगा तो यार लाइट ब्लिंक होना बंद हो जाएगी। उसके बाद जैसे ही आपको फर्स्ट टाइम इसे अपने डिवाइस के साथ पेयर करना होगा तो आपको दोनों ही एयर डॉट्स को एक कर एक से बाद एक के बाद एक निकालना है, जैसे कि आप देख सकते हो।
आपको कुछ यार इस टाइप से अपने दोनों ही एयर डॉट्स को निकालना है। उसके बाद अपने डिवाइस में इस एयर डॉट्स को ढूंढना है। आपको ब्लूटूथ अपना ऑन करना है, जिसमें मैंने अपना ब्लूटूथ ऑन कर दिया है। और गाइस जैसे आप अपना ब्लूटूथ ऑन करोगे तो यहाँ पे आपका ये जो डिवाइस है ये शो करने लगेगा। जैसे कि यार मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने अपना ब्लूटूथ ऑन कर दिया है और गाइस अब हम इसको सर्च करते हैं। तो अवेलेबल डिवाइस देख सकते हो यहाँ पे दिखा रहा है, तो थोड़ा टाइम लग सकता है इसे आने में। तो देख सकते हो यहाँ पे आ चुका है Redmi का Earbuds S। तो गाइस इसके साथ हम इसे पेयर कर लेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो इसके साथ ये कम्प्लीटली पेयर हो चुका है और इसकी जो अभी बैटरी है वो 80% है। तो यार फर्स्ट टाइम पेयर करने के लिए आप कुछ ऐसा कर सकते हो। और गाइस इसकी जो यार मुझे बिल्ड क्वालिटी लगी उसके बारे में आपको बताऊं तो यार जो केस की बिल्ड क्वालिटी है वो यार कुछ एवरेज साइज़ की आपको देखने को मिलती है, क्योंकि इसमें ना तो आपको टाइप सी केबल मिलता है और इसमें प्लास्टिक ही मिलता है और थोड़ा बहुत प्लास्टिक फील होता है। इसकी थोड़ी और बेटर बिल्ड क्वालिटी बनाई जा सकती थी। और साथ में गाइस जो एयर डॉट्स की बिल्ड क्वालिटी है वो तो यार अच्छी है, मैट फिनिश के साथ आपको देखने को मिलता है, पर इसमें यार एक डिसएडवांटेज है, आपके यार ये जो एयर डॉट्स है बहुत बार गिर सकते हैं, क्योंकि यार अभी अभी मैंने इसे अनबॉक्स किया है और ये दो तीन बार ऑलरेडी मेरे हाथ से यहाँ से निकालते वक्त यहाँ गिर गए थे। तो यार काफ़ी ज़्यादा डिसएडवांटेज है, इसलिए आपको इसे केयरफुली यूज़ करना होगा, क्योंकि यार बार बार गिरने से ये ख़राब भी हो सकता है, इसलिए आप इसे ध्यान से ज़रूर से यूज़ करना। तो गाइस इसकी अभी मैंने साउंड क्वालिटी तो टेस्ट नहीं करी है, पर यार नेक्स्ट वीडियो जो इसकी फुल रिव्यू वाली आएगी उसमें आपको गेमिंग मोड, साउंड क्वालिटी और जितने भी इसके फीचर्स हैं, जैसे कि गूगल असिस्टेंट दो बार टैप करूंगा तो इसमें देखो गूगल असिस्टेंट अपने आप खुल जाएगा। जैसे देख सकते हो खुल गया इसमें गूगल असिस्टेंट, तो आज काफ़ी ज़्यादा अच्छा है इसमें। और देख लेंगे इसमें आपको कौन कौन से फीचर्स देखने को मिलते हैं, सारी चीज़ें बताऊंगा, कॉल उठा के कॉल कट करके सारी चीज़ें आपको दिखाऊंगा फुल रिव्यू वाले वीडियो में, तो उसका वेट ज़रूर से करना। उसके बाद मैं आपको सही से बता पाऊंगा कि आपको 1800 में परचेस करना चाहिए या फिर नहीं, क्योंकि यार मेन जो बात होती है होती है साउंड क्वालिटी। अगर इसकी साउंड क्वालिटी अच्छी हुई और इसकी फिटिंग तो यार अच्छी है ही, क्योंकि मैंने अभी भी टेस्ट किया था, फिटिंग तो इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। साथ में अगर वाटर टेस्ट करना है तो वो भी आप ज़रूर से कमेंट करके बता देना। और गाइस वीडियो अच्छी लगी होगी लाइक ज़रूर कर देना, वीडियो बनाने में यार काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है। तो thank you guys हमारी वीडियो देखने के लिए।